नमस्कार, सचिन योगा में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की मैं वीडियो स्पेशली बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए लेकर आया हूं जिनको हकलाना या तुतलाने की समस्या रहती है। देखिए, ये एक आम समस्या बनता जा रहा है। इसके बहुत सारे रीजन होते हैं। अगर बच्चों में घबराहट है, थकावट है, नर्वसनेस है, तो वो अक्सर बात को बार बार रिपीट करते हैं या अटक जाते हैं। अगर न्यूट्रिशन की कमी रहती है तब यह समस्या सामने आ जाती है। अगर जेनेटिक फैक्टर्स हैं तब भी यह समस्या देखी गई है। अगर न्यूरोलॉजिस्ट का माने तो लेफ्ट साइड का जो माइंड है उसमें प्रॉपरली ब्लड सर्कुलेट ना होने की वजह से बच्चे हकलाते और तुतलाते हैं। देखिए, ये एक आम समस्या बनता जा रहा है। अगर बच्चा किसी की कॉपी करता है तब भी उसके अंदर ये चीजें आ जाती हैं। अगर आपके बच्चों को, आपको या आपके किसी जानने वाले को बोलने में रुकावट आती है या अटक जाता है, हकलानापन आ जाता है, तो आपने क्या करना है, आप पीपल का ताजा पत्ता ले लें, उसके अंदर आप दालचीनी का टुकड़ा और इसके साथ अदरक का छोटा सा टुकड़ा डाल करके अच्छे से छील कर डाल दें और एक पूड़ी बनाकर बच्चे या बड़े के मुंह में डाल दें और उसे चूसने को बोले। देखिए, ये समस्या तब भी आती है अगर आपकी टंग जुड़ी हो, मतलब उसमें जो गैप हो अगर कम हो तब भी ये समस्या आती है। ये जो आप पूड़ी बनाएंगे इसको चूसने से आपकी टंग जो है वो पतली हो जाएगी और जो वो गैप कम है वो भी ठीक होना शुरू हो जाएगा। ये बहुत ही फायदेमंद फार्मूला है उन लोगों के लिए जो बोलते वक्त अक्सर तुतलाते या हकलाते हैं। आप मेरी इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि जिन लोगों को बोलने में रुकावट आती है, अटकने में समझ, बोलने में जो अटकनपन है उसमें बहुत ज़्यादा ही प्रॉब्लम रहती है, उनको फ़ायदा मिल सके। मेरा अभियान यही है, प्रयास यही है कि आप सब स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। नमस्कार।